भालू क्यों बोल रहा हूँ, डॉग क्यों नहीं बोल रहा हूँ, उसका पीछे कारण है। ये देखो, ये टेंट कैसे फाड़ दिया है, देखो कैसे फाड़ दिया है। और ये पंजे का निशान देखो, ये डॉग का निशान हो ही नहीं सकता। ये camping और यहाँ पे देखो, मतलब ऑसम, स्पीचलेस।
कल जब मैं यहाँ से जा रहा था तो ऐसे ऐसे नज़ारे मिल रहे थे, देखो ऐसे ऐसे क्लिफ। Spiti valley travel series के एक और एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत है। कल हम लोगों को rakchham पहुँचते काफ़ी लेट हो चुका था, तो हम पहुँच गए थे सांगला। ये सांगला का मार्केट है। अभी टाइम हो रहा है 8।
rakchham पहुँच के हम लोगों ने एक प्राइवेट कैंप से बात करके पास में से बह रही एक रिवर स्ट्रीम के पास अपना कैंप सेटअप किया था। काफ़ी रात हो जाने के कारण हमने अपना खाना प्रिपेयर किया और बस सो गए। और अगले दिन की सुबह ये जगह की असली खूबसूरती के साथ साथ हमें देखने को मिला कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें।
तो ये है बेसिकली यहाँ का नज़ारा। यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है, आसमान एकदम नीला हो चुका है। कल बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा था और ये जो ग्राउंड है काफ़ी अच्छा लग रहा है। Good morning guys, good morning from Rakcham. मैं अभी rakchham में, कल हम लोग पहुँचे थे 9 बजे, मतलब कल भी लेट हो गया था हम लोगों को। यहाँ पे जो टेंट दिख रहा है आपको, यह है एस्केप एडवेंचर कैंप। तो ये है अभी rakchham में। हम लोग कल चितकुल जाने वाले थे, बट चितकुल हम पहुँच नहीं पाए क्योंकि काफ़ी रात हो चुका था और हम लोग यहाँ पहुँचे थे 9 बजे। कल रात बहुत ज़्यादा बारिश हुआ, लगभग पूरी रात बारिश हुआ था। और देखो टेंट का हालत क्या हो चुका है। यहाँ पे देखो, हम लोगों ने टिप्पल बिछाया था, वो टिप्पल भी बिछाया था, उसको हमने अभी फोल्ड कर दिया है। यहाँ पे देखो पूरा पूरा बारिश है, टेंट वगैरह पूरा भीग चुका है, पूरा सब कुछ गीला हो चुका है। और इससे भी बड़ी बात और एक चीज़ जो सताने वाली है, कल यहाँ पे कुछ हुआ था मतलब रात को हम लोग ठीक से सोए नहीं थे। जब हम लोग सो गए थे 1 बजे, करीब 2:30 बजे के आसपास कुछ शोर मचती है यहाँ पे। मतलब शोर मतलब यहाँ पे हम लोगों ने खाना पीना करके अपना जो बर्तन है वो धोया नहीं था, चिकन वगैरह, ये हम लोगों का शायद गलती था, पर हम लोगों ने सोचा भी नहीं था यहाँ पे ऐसा कुछ है। जब हम यहाँ पे टेंट लगा रहे थे तब हम जो यहाँ के ओनर थे उनसे पूछे थे कि यहाँ पे कुछ जंगली जानवर है या नहीं है। बोले कुछ नहीं है ऐसा, आप बिंदास टेंट करो, उतना कुछ मुश्किल नहीं है, कुछ हो तो फ़ोन कर देना। तो हम लोग सोया, तो कुछ आवाज़ आई रात को 2:30 बजे, तो हम घड़ी देखा 2:30 बज रहा था। यहाँ पे हम लोगों ने वो चीज़ रखा था, ये जूता यहाँ पे था और यहाँ पे एक जो ये बैग आता है ना ऐसा वाला, ये और एक बैग था मेरा, यहाँ पे पानी से भरा हुआ था, पानी से भरा हुआ था। और ये देख रहे हो, ये जो डिस्पोजेबल गार्बेज बैग है, इसके अंदर मैं सारा कुछ रखा था, ठीक है। तो यहीं पे रखा हुआ था। तो शायद रात को कुछ आया था, मुझे लग रहा है भालू और भी कुछ आ सकता होगा। भालू क्यों बोल रहा हूँ, डॉग क्यों नहीं बोल रहा हूँ, उसका पीछे कारण है। ये देखो, ये टेंट कैसे फाड़ दिया है, इस टेंट को फाड़ा है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे जिसमें खाना बनाया था, पैन और कटोरी वगैरह सारा कुछ में खाना बना के यहीं पे छोड़ दिया था, इस जगह पे छोड़ा था। अब देखो वो चीज़ कहाँ पे जाके लेके गया है वो, एकदम इंटैक्ट वैसे ही। डॉग ऐसा कभी नहीं करेगा। डॉग अगर होगा ना तो उसको पैर मारेगा, इधर उधर उसको फेंकेगा, एक से दूसरे को अलग करेगा, ऐसा करेगा अगर डॉग होगा तो। और वो क्या किया है देखो, यहाँ था वो चीज़ और यहाँ से चल के आप ये देखो, यहाँ से चल के इस जगह पे लेके रखा है। क्या बोलता है आरुष, क्या था ये? भालू ही हो सकता है ना, भालू ही हो सकता है।
I think भालू हो सकता है।
हम ये बर्तन ऐसे ही छोड़े थे, ये देखो।
अगर डॉग होगा तो ऐसा सामान तो ऐसे लेके नहीं आ सकता वो।
हाँ यही बात है,
और पहली बात ऐसे सामान लेके नहीं आ सकता।
हाँ
दूसरी बात, सामान लेके जैसे हमने रखा था वैसा ही है, बस इसमें से खाना गायब।
वैसे ही है, हाँ जैसे हमने छोड़ा था बिल्कुल वैसा ही है। बस इनके इसके अंदर थोड़ा बहुत कुछ बचा हुआ था, मतलब खाना वाना तो बचा नहीं हुआ था, थोड़ा एक्स्ट्रा जो है वो वहाँ पे था, वो नहीं है, वो गायब है अभी। और जो वाटर बैग का बात कर रहा था, ये देखो कैसे फाड़ दिया है। और ये पंजे का निशान देखो, देखा है,
पंजे के निशान कुत्ते का नहीं है, डॉग का नहीं है।
ये डॉग का निशान हो ही नहीं सकता। तो ऐसे फाड़ दिया है, इसका तो अभी कोई काम का नहीं। ये देखो क्या करा है इसे,
डॉग हमेशा अपने पंजों से फाड़ता है, ये मुंह से फाड़ा गया है।
ये डॉग हमेशा पंजा मारेगा, नाखून से काटेगा, ये मुंह से फाड़ा हुआ है।
अनडाउटेडली Rakcham में क्या ये camping एक्सपीरियंस मेरे लाइफ का अब तक का सबसे यादगार एक्सपीरियंस बन के रह जाएगा।
और ऐसा कैंप साइट, मतलब ऐसा कैंप मैंने कभी नहीं किया, बस एक ही बार।
मैंने भी कभी नहीं किया।
और इतना व्यू के साथ ये camping, और यहाँ पे देखो, मतलब ऑसम, स्पीचलेस।
अलग ही मजा।
जल्दी जल्दी ख़त्म करते हैं और निकलते हैं आगे के लिए, क्योंकि काफ़ी लेट हो रहा हूँ।
तो चलो शुरू करते हैं आज का जर्नी। चलो तो हम लोग बेसिकली निकल चुके थे Rakcham से और काफ़ी लेट हो गया आज भी। ये जो camping है मुझे मतलब बहुत दिनों तक, बहुत सालों तक याद रहेगा। तो अभी हम यहाँ से चितकुल जा रहे हैं और रास्ता वगैरह ठीक ठाक है, उतना भी ठीक नहीं है, टूटा फूटा सा है, नैरो रोड है। और यहाँ से 7 या 8 किलोमीटर होगा चितकुल।
तो फाइनली हम पहुंच गए थे Chitkul village. This is the India's last village Chitkul. तो बस हम लोग का यहाँ से फ़ोटोशूट जो था करना हो गया, हम यही देखने आए थे और आगे तक नहीं जाएंगे, हम यहाँ से वापस जा रहे हैं। तो हम मिलते हैं आपसे आगे, क्योंकि बैटरी बहुत कम है और यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है। तो हम चितकुल से फ़ोटो खिंचा के निकल गए और आगे तक नहीं गए क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता। और मेरा जो गोप्रो है उसका दोनों बैटरी, मतलब गोप्रो 7 का दोनों बैटरी पूरा डेड है, एकदम चार्ज नहीं है। तो मैं उसको चार्ज में लगाया हूँ तो रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा हूँ। Rakcham से चितकुल तक का ये 7-8 किलोमीटर का सफ़र जितना ही खूबसूरत वैली से होकर गुजरता है उतना ही रास्ता संकरा होता जाता है। तो ये है चितकुल Rakcham के ब्यूटीफुल नज़ारे। मैं अभी Rakcham से आगे जा रहा हूँ। कल जब मैं यहाँ से जा रहा था तो ऐसे ऐसे नज़ारे मिल रहे थे, देखो ऐसे ऐसे क्लिफ हैंगर वाले पहाड़ एकदम निकला हुआ है। तो कल ये सब मैंने शूट करके वो नहीं दिखा पाया था, सोचा कि आज दिखाऊंगा, बट आज मेरा बैटरी इतना प्रॉब्लम कर रहा है, ठंड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है और आपको पता है गोप्रो कितना प्रॉब्लम करता है। टाइम हो रहा है 1:15 और हम कोशिश कर रहे हैं जितना जल्दी हो सके पहुँच जाने के लिए कल्पा, फिर नाको की तरफ निकल जाएंगे। तो हम फाइनली पहुंच गए थे करछम। ये रहा करछम डैम, वहाँ पे लिखा हुआ है। और करछम और Rakcham दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर सा साउंड करता है, बट बहुत डिफरेंट है। आप थोड़ा सा प्रोनाउंस गलत कर दोगे ना तो कहाँ से कहाँ पहुँच जाओगे कुछ पता नहीं। तो एनीवे हम लोग करछम पहुँच गए। अब यहाँ से हमको राइट लेना है ब्रिज क्रॉस करके, वो रहा करछम का ब्रिज। फिर हम कल्पा के रास्ते चले जाएंगे और वहाँ से फिर नाको। ये रहा रेकोंगपियो, सांगला उस तरफ, पू इस तरफ। तो हमको इस रास्ते जाना है, इस रास्ते जाना है, चलो इस तरफ जाना है, इस तरफ जाना है। वो देखो रेकोंगपियो 24 किलोमीटर, तो उसके बाद आएगा कालपा। चलो ओके, तो हम ले लिए रेकोंगपियो वाला रास्ता, बेसिकली कालपा जाना के लिए। तो ये जो देख रहे हो मेरे सामने, ये है 300 मेगावाट का एक पावर प्लांट, मतलब जिससे बिजली उत्पादन होती है। तो यहाँ पे उसका सारा कुछ लगा हुआ है। जब गया था तब भी देखा था बट रिकॉर्ड नहीं किया था। तो खूबसूरत दिख रहा है, मतलब किला जैसा लग रहा है, मतलब स्टेयरकेस बना हुआ है, चढ़ चढ़ के ऊपर तक जा सकते हो। काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब पूरा ज़माने का किला होता है ना, वैसा कुछ लग रहा है। चलो हो गया, ओके चलो। ड्रोन में बैटरी नहीं है तो ड्रोन शॉट ले पाऊँगा कि नहीं पता नहीं, कोशिश करेंगे, देखते हैं। अगर नहीं ले पाएंगे तो Bad luck. हम लोग इतना camping कर रहे हैं ना, जितना बाइक से हो रहा है उतना ही मैं चार्ज कर पा रहा हूँ, उसके ऊपर तो नहीं कर पाऊँगा। हाँ देखते हैं क्या करते हैं, बताते हैं आपको आगे। चलो आगे मिलते हैं। ओ भाई साहब नज़ारे पूरे चेंज हो गए। हम कल्पा के रास्ते आ गए हैं और नज़ारा पूरा ही चेंज हो गया। यहाँ पे टनल का काम चल रहा है, 2 टनल का काम चल रहा है। ओ भाई साहब क्या लग रहा है ये, ओ my God क्या खूबसूरत है। ओ भाई साहब ये चट्टान देखो, पहाड़ पूरा चट्टान है, प्लेन चट्टान। भाई साहब क्या रोड है, क्या मस्त रोड है इस व्यू के साथ, मज़ेदार है यार। तो हमने ले लिया कल्पा वाला रास्ता, नीचे से एक रास्ता जा रहा है वो दूसरा तरफ जा रहा है, और ये हमने ले लिया कल्पा वाला रास्ता जो कि जा रहा है पांगी वैली रिकांगपियो के लिए। तो पहले रिकांगपियो आएगा, उसके बाद मुझे लेफ्ट लेना है कल्पा के लिए। चलो पहुँचते हैं जल्दी जल्दी, 2 बज रहा है। हम लोगों ने यहाँ पे तो रुका था ये गैरेज में, उसका सामने का ब्रेक पैड और पीछे का ब्रेक पैड पूरा चला गया था और वो एकदम घिस गया था, तो यहाँ से चेंज करा लिया। बस अभी आगे चल रहा है। चलो थोड़ा ब्रेक मार के देखो कैसा लग रहा है, ठीक है? अभी कम लगे ना, ठीक, हाँ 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 ठीक है। तो नया नया ब्रेक है ना, तो थोड़ा एडजस्ट करने में टाइम लगेगा, थोड़ा मतलब कुछ किलोमीटर चलाएगा तो शायद सही से बैठ जाए। अभी थोड़ा धीरे चलाना पड़ेगा और नॉर्मली चलाना पड़ेगा। हम जैसे बहुत ट्विस्ट टर्निंग में एकदम कॉर्नरिंग करके चल रहे थे तो वो नहीं कर सकते। चलो चलते हैं सुसाइड पॉइंट, उसके बाद आपसे मिलते हैं। तो फाइनली हम पहुंच गए हैं the suicide point.
तो फाइनली हम लोग पहुंच गए थे सुसाइड पॉइंट। मतलब यहाँ से अगर नीचे देखोगे, मतलब दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ से तो उतना अच्छे से नहीं दिखेगा क्योंकि पत्थर है। मैं अगर उधर जाता हूँ ना तो आपको अच्छे से दिखेगा कि इतना नीचे है, मतलब बहुत नीचे है। यहाँ पे हवा काफ़ी तेज़ है और ऊपर बादल काफ़ी है, देख सकते हो। आसमान का हालत उतना सही नहीं है। आरुष बोल रहा था कि यहाँ पे ड्रोन शॉट ले या ना ले, तो उसके बाद देखा कि इतना ज़्यादा विंड है ना, 2-3 बार ऑलरेडी टकराया मेरा ड्रोन, तो रिस्क नहीं लूँगा। और हवा बहुत तेज़ हो रहा है, ठंडा हो रहा है, तो जल्दी जल्दी यहाँ से निकलेंगे, नाको तक पहुँचना है। तो यहाँ पे आके एक फ़ोटो खींचने का मन था और आगे तक नहीं जाएंगे। इसके आगे आपको किन्नौर वैली, ये किन्नौर ही है, और इसके आगे आपको कल्पा जो शहर है वो दिखेगा, किन्नर कैलाश का पर्वत दिखता है और किन्नर कैलाश चोटी में जो 72 फीट का शिवलिंग है वो दिखता है। हम वहाँ तक नहीं जा रहे हैं क्योंकि हम कल्पा में स्टे नहीं करेंगे। तो और तो बिल्कुल रेडी है, बस मेरे लिए वेट कर रहा है। हम लोग जल्दी जल्दी यहाँ से निकलेंगे, गाड़ी में पेट्रोल भराना है, उसके बाद खाना पीना करना है, लैपटॉप को चार्ज करना है, बिल्कुल चार्ज नहीं है। इसका फ़ोन भी फुल हो चुका है, लैपटॉप में भी चार्ज नहीं है, मेरा भी कुछ नहीं है। हम 2 दिन 3 से हम camping कर रहे हैं। तो अभी नीचे जाएंगे, चार्ज करने का बंदोबस्त होगा तो थोड़ा चार्ज कर लेंगे, खाना पीना करके सीधा निकल जाएंगे नाको के लिए।
ओके, तो हम सुसाइड पॉइंट से अभी निकल रहे हैं, हम और आगे तक नहीं जाएंगे। ओके, टाइम हो रहा है 3:20। तो यहाँ से हमें अभी लेफ़्ट लेना है। हम उस तरफ से आए थे और सीधा चले गए थे कल्पा के लिए। अभी हम यहाँ से लेफ़्ट लेना है और लेफ़्ट लेके चले जाएंगे हम नाको की तरफ। ओके, चलो हम नाको के रास्ते पे तो आ ही गए। अब हमें camping के लिए कुछ सामान वगैरह चाहिए होगा, जो कि हमने पूछा था, बोला था आगे मिलेगा, बट दुकान तो खुला नहीं मिला। आगे देखते हैं, अब खुला मिल जाए तो लेके जल्दी जल्दी बच जाएंगे। आज उतना लेट नहीं करेंगे क्योंकि बहुत काम है, बहुत ज़्यादा, बहुत सारा कुछ पेंडिंग हुआ पड़ा है। देखो यहाँ पे एक मेमोरी कार्ड है, ये फुल है, इसको ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहा हूँ, टाइम नहीं मिल रहा है, इतना प्रॉब्लम हो रहा है ना। तो हमको बस बहुत जल्दी जल्दी आज करना है। आगे जहाँ camping का जगह मिलेगा हम रुक जाएंगे, हमको camping ही करना है। ये इसको देखो। तो अभी पू जाएंगे, पू जाके पेट्रोल भरवाना है पहले, एकदम पेट्रोल लो हो चुका है। पेट्रोल को पहले भरेंगे, उसके बाद एक अच्छा सा camping लोकेशन ढूंढेंगे, पूछेंगे किसी से कहाँ पे कैंप कर सकते हैं। अगर थोड़ा 1-2 किलोमीटर इधर उधर आना पड़ेगा तो भी आ जाएंगे, कोई मुश्किल नहीं है, बट कैंप ही करना है। हम लोग एक चीज़ खरीदना था, वो हमने पीछे रोक के खरीद भी लिया कैंप के लिए, मतलब camping करने के लिए। और आज एकदम प्रॉपर टाइम पे camping के लिए पहुँचे हैं। अभी टाइम हो रहा है 6:30। तो एक काम करते हैं, पहले पेट्रोल भरवा लेते हैं और उसके बाद हम camping का लोकेशन ढूंढ के कैंप गाड़ देंगे और आपसे मिलते हैं camping लोकेशन पर। तो यहाँ पे एक चेक पोस्ट है, पुलिस चेक पोस्ट डुबलिंग, तो यहाँ पे एंट्री होगा, उसके बाद हम जाएंगे आगे। और एक पंगा हो गया पू में हम लोगों को कैंप, हाँ कल के रक्सम, हम लोगों को कैंप लगाने के लिए जगह नहीं मिल रहा है पू में। बेसिकली यहाँ पे पूरा आर्मी कैंप ही है, जगह जगह पे आर्मी बेस कैंप है, तो यहाँ पे लगाना थोड़ा मुश्किल है। हम पू से थोड़ा आगे निकल रहे हैं, अब देखते हैं आगे मिल जाए तो आगे लगा लेंगे, नहीं तो नाको चले जाएंगे। और यहाँ से लगभग 22 या 23 किलोमीटर दूर है नाको, वहाँ चले जाएंगे। वहाँ हेलीपैड है, बोल रहा है वहाँ पे आप आराम से लगा सकते हो, सभी लोग वहीं पे लगाते हैं, तो हम भी लगा देंगे वहाँ पे जाके। अब देखते हैं इधर अगर कोई जगह हो जाता है। ये जगह अच्छा लग रहा है, ये पहाड़ का शेप देखो, ये वाला पहाड़ का सर जी एक बात बताएंगे, पू में कैंप लगाने के लिए जगह मिलेगा? पू में कैंप लगाने के लिए जगह मिलेगा?
तो पीछे रह गया।
हाँ मैंने मतलब उधर तो है ही नहीं, आगे कुछ मिल जाएगा? हम लोग ज़्यादा दूर नहीं जाना चाहते, अभी अंधेरा भी हो रहा है, खाना भी पकाना है, तो थोड़ा एक जगह थोड़ा बता दो ना।
यहाँ तो अब देखो ऐसे हिल एरिया, मतलब स्लाइडिंग का खतरा है यहाँ ऐसे।
अच्छा,
यहाँ आस पास है नहीं ऐसे।
और दूसरा कुछ जगह आसपास कुछ नहीं है ना? रात अंधेरा भी हो रहा है अभी, उसके बाद थोड़ा मुश्किल भी हो जाता है। तो यहाँ से एंट्री करके हम निकल रहे हैं, और जो सर थे उन लोगों को पूछा मैंने, जो मतलब चेक पोस्ट पे जो थे पुलिस पर्सन, उनसे पूछा कि सर यहाँ पे कैंप कहाँ लगा सकते हैं, काफ़ी अंधेरा हो रहा है तो आगे नहीं जाना चाहता हूँ, कोई है ऐसा जगह? बोले यहाँ पे पूरा रॉकफॉल जोन है, देख सकते हो बड़े बड़े पहाड़ है और पूरा पत्थर गिरते रहते हैं, यहाँ पे मत लगाओ, थोड़ा आगे चले जाओ, आगे मिल जाएगा, और यहाँ पे लगाना रिस्की हो सकता है, थोड़ा आगे चले जाओ, ऐसा बोला। अब हम आगे जाना पड़ेगा।
पू में camping लोकेशन ना मिलने के बाद हम लोग चल पड़े थे नाको की तरफ।
चलो नाको तक चलते हैं, यहाँ से और 25 किलोमीटर रह गया, तो नाको चल के ही कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा। camping करके ही छोड़ेंगे भाई साहब, हम लोग को camping ही करना है।
और नाको की तरफ जाते हुए हमें रास्ते में मिले कई सारे लैंडस्लाइड। नाको पहुंचने के बाद हम लोगों ने एक अबेंडेंड हेलीपैड में अपना camping किया था, जो कि अगले एपिसोड में मैं आपसे शेयर करूंगा।